आज हम देखेंगे अमेजिंग और अनबिलीवेबल places जो धरती पर मौजूद है। Green Lake, ये पार्क ऑस्ट्रिया में है, जहाँ पर बेंच, जॉगिंग ट्रैक के साथ पूरा पार्क पानी के अंदर है, लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता। विंटर में ये लेक पानी के बाहर होता है, लेकिन मई से जून में जब माउंटेन्स का बर्फ पिघलता है तब वो पानी उस लेक में आ जाता है, जिससे लेक की डेप्थ 39 फीट तक हो जाती है। तब पार्क पानी के अंदर चला जाता है। The Crooked Forest, इसे क्रुक्ड फॉरेस्ट कहा जाता है, जो पोलैंड में है, जिसमें इस तरह के 400 पेड़ है जो 1930 में लगाए गए थे। इनका शेप अजीब है। इनका शेप ऐसा क्यों है, इसकी बहुत सारी थियरीज है, लेकिन कोई भी थियरी प्रूव नहीं हो पाई है, इसलिए आज भी एक मिस्ट्री है। Lake Hillier, ये Pink Lake ऑस्ट्रेलिया में है और इसमें सॉल्ट की मात्रा बहुत ज़्यादा है। रिसर्च के बाद पता चला है कि इस लेक में ज़्यादा सॉल्ट में रहने वाले बैक्टीरिया जैसे सैलिनीबैक्टर रबर और ड्यूनेली एला एल्गी, जो एक प्रकार का शैवाल है, इसकी मात्रा ज़्यादा है, जिससे उस लेक को पिंक कलर मिल रहा है। विनिकॉन का Rainbow Mountain, ये कलरफुल माउंटेन पेरू में है। ये रंग उस माउंटेन पर आए हैं क्योंकि हजारों सालों से उस पर मिनरल्स डिपॉजिट हुए हैं। फिर टेक्टोनिक प्लेट्स की टक्कर से कॉपर, आयरन, सल्फर जैसे मिनरल्स ओवरलैप होकर ये कलरफुल माउंटेन्स बन गए हैं। इसमें रेड कलर आयरन की वजह से, येलो कलर सल्फर की वजह से और ग्रीन ब्लू कलर फेरोमैग्नेशियन की वजह से आया है। Gates Of Hell, ये जगह तुर्कमेनिस्तान में है। इस क्रेटर के बारे में कुछ ठोस पता नहीं है, लेकिन उस जगह पर रहने वालों का कहना है कि ये क्रेटर 1971 में बना था, जब कुछ इंजीनियर्स उस साइट पर ऑयल ढूंढने के लिए ड्रिल कर रहे थे। लेकिन कुछ ही दिनों में वो जगह कोलैप्स हो गई और क्रेटर बन गया, जिसमें से पॉइजनस गैस निकल रही थी। फिर इंजीनियर्स ने उस जगह को जलाने का निर्णय लिया ताकि पॉइजनस गैस को उस एरिया में फैलने से रोका जा सके। उन्हें लगा था कि गैस कुछ दिनों में जलकर ख़त्म हो जाएगी, लेकिन गैस कभी ख़त्म ही नहीं हुई और वो जगह 50 साल बाद आज भी जल रही है। कवा आइजेन वॉल्केनो, ये जावा इंडोनेशिया में है। देखने पर लगता है कि ये ब्लू कलर का लावा है, लेकिन असल में ये नीले कलर की आग है जो सल्फर जलने से निकल रही है। जब सल्फर 350 डिग्री के ऊपर के टेम्परेचर की हवा के संपर्क में आता है तो वो जलने लगता है। अंडर वाटर स्कल्पचर पार्क, ये sculpture park Grenada West Indies के समुद्र के अंदर है, जो ब्रिटिश स्कल्प्टर जेसन टेलर ने बनाया है। ये दुनिया का पहला अंडर वाटर स्कल्पचर पार्क है। उस स्कल्पचर्स को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिससे कोरल, जो समुद्री जीव है, उसकी ग्रोथ हो सके और कोरल पॉलिप्स उन स्कल्पचर्स के सरफेस पर अटैच हो सके, जिससे समुद्री जीवन को फलने फूलने में मदद मिलती है। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।